बिहार विधानसभा चुनाव की सुगबुगाहट तेज हो चुकी है। चुनावी विसात भी सजने लगी है। हर वो तरीका आजमाया जा रहा है जिससे मतदाताओं को लुभाया जा सके। चुनावी वादों का दौर शुरू हो चुका है। नेता भी अब क्षेत्र में नजर आने लगे हैं। लेकिन हम जो खबर आपको दिखाने जा रहे हैं, हो सकता है इसके बाद नेताओं को समझ में आ जाए कि इस बार उनके लिए सियासी पारी आसान नहीं होने वाली। बिहार के सैकड़ों मतदाताओं ने विधानसभा चुनाव में किसी भी पार्टी को मतदान न करने का फैसला किया है। मामला सुपौल जिले के छातापुर विधानसभा क्षेत्र का है, जहां विधायक जी की वादा खिलाफी से त्रस्त लोगों ने मतदान के बहिष्कार का फैसला कर लिया।
वैसे तो वर्षों से देख रहे हैं, आज से ही नहीं, पंद्रह वर्ष की ये सरकार है। सुशासन नीतीश बाबू का, लेकिन आज पंद्रह वर्षों में हमारे विधायक नीरज कुमार बबलू बाबू इस रास्ते से गुजर चुके हैं, देख भी चुके हैं कि यह सड़क कैसा है, फिर भी आज तक वही आश्वासन, बन जाएगा, बन जाएगा, बन जाएगा।
अभी क्या मांग है?
लेकिन इसी सड़क के चलते आज हम लोगों ने संकल्प लिया है, यदि हमारा सड़क नहीं बना तो वोट भी नहीं हम लोग देंगे।
हमारी मांग यहाँ है कि हम लोग जो है खास करके चरने पंचायत वार्ड नंबर चार महादलित की बस्ती है, जो 10 साल से हम लोग यहाँ के प्रतिनिधि से बराबर मांग करते आए हैं कि हमारे यहाँ रोड की कमी है, रोड की व्यवस्था में गड़बड़ी है, उसको ठीक किया जाए। मांग बराबर करते आ रहे हैं, लेकिन उनके द्वारा हम लोगों को सिर्फ आश्वासन के सिवा कुछ नहीं मिला है।
किन के द्वारा नाम बताइए कौन विधायक?
विधायक जी के द्वारा, श्री नीरज कुमार बबलू जी के द्वारा हम लोगों का सिर्फ आश्वासन के ही सिवा कुछ नहीं मिला है, खास करके हमारे चरने पंचायत वार्ड नंबर चार में।
अभी क्या मांग है?
अभी हमारी मांग है कि हमारे यहाँ जो रोड जो टूटी हुई है वह आ करके हम लोग को बना दे। हम लोग रोड अगर रोड नहीं बनेगी तो हम लोग किसी को वोट नहीं देंगे।
तो हम लोग वोट नहीं देंगे।
वोट बहिष्कार करने का संकल्प लेना कोई आसान काम तो है नहीं, लेकिन नेताओं की लगातार वादा खिलाफी से जनता अब ऊब चुकी है। हर पाँच साल बाद जनता के सामने वादों का पिटारा खोल दिया जाता है और चुनाव खत्म होते ही नेताजी क्षेत्र से गायब हो जाते हैं। पर लोगों को समझने की ज़रूरत तो यह भी है कि वोट ना देने से समस्या का समाधान नहीं होने वाला, उन्हें मतदान केंद्र में तो जाना ही होगा। पार्टी, धर्म, जात से ऊपर उठकर योग्य उम्मीदवार का चयन करना होगा जो क्षेत्र की बुनियादी ज़रूरतों को पूरा कर सके। Sanmarglive7 के लिए सुपौल से संत सरोज की रिपोर्ट।